ये तो मुझे लगता है अपने कुछ एलिट लर्नर्स हैं वो भी बता सकते हैं कि नहीं बता सकते। देखो क्वेश्चन क्या है, अब मैं दूसरे तरीके से लिख दूं, वैसे तो एग्जैक्ट लिखूंगा थोड़ा बड़ा हो जाएगा, चलो आजा लिख ही देते हैं क्या है। I shall always remember, question इनसे ढूंढा नहीं जाता, एग्जाम्पल इनसे ढूंढा नहीं जाता है, क्वेश्चन इन्हें सर जी दें, समझाएं इन्हें सर जी, तुम क्या करोगे, खाली कॉपी पेस्ट बस इतनी कर सकते हो। अरे अपनी खोपड़ी यूज करो भाई, क्या पूछना चाहते हो वो तो ढूंढ लो अपने आप मेहनत करके, कि वो भी नहीं ढूंढ पाते। I shall always remember this momentous a day, ठीक है। हाँ ये देखो ये क्वेश्चन है और ये आपके साथी हैं, नए साथी बने हैं आपके, ठीक है, उनका क्वेश्चन है। पहले मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ क्वेश्चन के बारे में। आई सब्जेक्ट हो गया, शैल ऑलवेज रिमेंबर वर्ब हो गई, ठीक है, दिस मोमेंटस अ डे एक नाउन फ्रेज हो गई जो इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है, है ना। यार क्यों नाउन फ्रेज लिखे तुम लोग तो समझदार लोग। चलो अब ये जो हमने नाउन फ्रेज लिखी है इसमें क्या है कि ये जो डे है ये नाउन हो गया, ये जो है वो डिटर्मिनर हो गया, मोमेंटस जो है ये आपका एडजेक्टिव हो गया, और दिस जो है वो आपका एडवर्ब हो गया। अब इनका क्वेश्चन ये है जो पूछना चाह रहे हैं आपके साथी, उनका क्वेश्चन ये है, ठीक है, कि जो हमने ए लिखा हुआ है, ये ए, वो हमने दिस से पहले क्यों नहीं लिखा, ठीक है, बताओ कौन कौन बता सकता है, सोचो। पुराने एलिट लर्नर्स हैं उनको इस क्वेश्चन का वैसे आंसर बताने की कोशिश करनी चाहिए। I shall always remember this momentous a day, तो हमने ए जो है वो डे से पहले क्यों लिखा भाई? एडजेक्टिव और नाउन के बीच में आर्टिकल कैसे आ गया? आर्टिकल तो एडजेक्टिव फ्रेज से पहले आना चाहिए था। देखो सभी लोग एक चीज तो समझ ही गए होंगे ना कि दिस मोमेंटस अ डे एक एडजेक्टिव फ्रेज है, तो जो आर्टिकल है वो नाउन और एडजेक्टिव के बीच में कैसे आया? एक लैंग्वेज की कॉमन प्रैक्टिस है, there are some things which are not widely discussed in classrooms while teaching or learning, but they work as the basic principles of language. ठीक है कि जब हम कभी किसी सेंटेंस में कोई एम्फेसाइजर यूज करते हैं, ठीक, कोई ऐसा वर्ड यूज़ करते हैं जो मीनिंग को या सेंटेंस के किसी पार्ट को मतलब स्पेशली एम्फेसिस करे, मतलब या एम्फेसाइज करे या हाईलाइट करे, तो उसकी पोजीशन मेनली पहले होती है अपनी फ्रेजेस में, ठीक है। और उसको एक डिस्टिंक्ट स्ट्रक्चर चाहिए होता है, उसको एक डिस्टिंक्ट पोजीशन सेंटेंस में चाहिए होती है, ठीक। ये जो बातें मैं कह रहा हूँ अगर ये आपको नहीं समझ में आ रही है, ठीक है, तो मैं एक एग्जांपल से समझा देता हूँ पहले, क्योंकि उस लेवल पे आना जरूरी है, तभी वो बात बाद में समझ में आएगी, ठीक है। मैंने मान लो लिखा he is a wise boy, ठीक है, the boy is wise. अब यहाँ पर हमने क्या किया, जो वाइज है इसको एज एन एडजेक्टिव यूज किया बॉय नाउन के साथ में, ठीक है, एट्रीब्यूटिवली, ठीक। यहाँ पर हमने वाइज एडजेक्टिव को यूज किया बॉय नाउन के लिए प्रेडिकेटिवली। घुमा फिरा के देखें तो ये जो दोनों हमने सेंटेंसेस लिखे हैं इनके मीनिंग में कोई खास डिफरेंस भी नजर नहीं आता। ऐसा लग रहा है एक ही तो बात है जो कही जा रही है, he is a wise boy, the boy is wise, तो बात एक ही कही जा रही है, ठीक। तो अब हमें समझना है कि फिर दोनों में डिफरेंस क्या है, ये दो अलग-अलग स्ट्रक्चर्स हम यूज क्यों करते हैं। तो उसमें ये होता है, मतलब ये एडजेक्टिव की बात मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर जैसे एडजेक्टिव होता है वो किसी न किसी क्वालिटी को रेफर करता है नाउन या प्रोनाउन के, तो अगर एडजेक्टिव जिस क्वालिटी का एडजेक्टिव है, जिस फीचर को वो या एट्रीब्यूट को नाउन के डिस्क्राइब कर रहा है, अगर हमें उसको फोकस में रखना है, एम्फेसिस करना है, तो हम एडजेक्टिव को हमेशा प्रेडिकेटिवली यूज करेंगे। अगर हम एडजेक्टिव को नाउन फ्रेज में लिख देंगे तो फिर एडजेक्टिव वहां पे मेन वर्ड नहीं रहता, नाउन मेन वर्ड होता है, फिर वो एडजेक्टिव जिस क्वालिटी को या फीचर को या एट्रीब्यूट को रेफर कर रहा होता है वो फोकस में नहीं आ पाता। तो अगर हमें एडजेक्टिव वाली क्वालिटी को किसी नाउन के फोकस में लाना है, एम्फेसिस करना है, एम्फेसाइज करना है, तो फिर एडजेक्टिव को प्रेडिकेटिवली ही यूज करना चाहिए। नाउन फ्रेज में अगर हम एडजेक्टिव को यूज कर लेते हैं तो वहां पे मेन वर्ड नाउन फ्रेज का नाउन होता है, एडजेक्टिव नहीं होता। तो फिर वो एडजेक्टिव उतना एम्फेसाइज उस क्वालिटी को जिसके लिए वो एडजेक्टिव यूज किया जा रहा है नहीं कर पाता है। ये हमें बात ध्यान रखनी है, ठीक। तो अगर हमें इस बात पे फोकस करना है कि वो लड़का वास्तव में वाइज है, तो हम ऐसे कहेंगे the boy is wise. Now ये जो वाइज है ना, अब ये एम्फेसाइज किया जा रहा है, यहाँ पे ऐसा नहीं हो रहा है, ठीक। अब उस क्वेश्चन में जाओ, उस क्वेश्चन में आप देखोगे एक बड़ा हमने वर्ड अच्छा यूज किया, दिस। वैसे हम लोगों को पता है सबको, मतलब जनरली लोग ये मान के चलते हैं कि दिस डिटर्मिनर और प्रोनाउन होता है, होता भी है, ठीक है। कुछ तो ऐसे होते हैं जो प्रोनाउन और एडजेक्टिव मानते हैं, वो डिटर्मिनर नहीं कहते, वो उसको एडजेक्टिव कहते हैं। हालांकि डिटर्मिनर होता है और प्रोनाउन होता है, ठीक है। जैसे मैंने लिख, मैं लिख दूं, जैसे मैं लिख दूं दिस इज माय कार, और मैं लिख दूं आई ओन दिस कार, ठीक है। और मैं लिख दूं my car is not this costly. तो अब मैंने यहाँ पे तीन एग्जाम्पल्स लिखे हैं और आप देख रहे होगे इन तीनों एग्जाम्पल में हमने दिस वर्ड यूज किया है। ये जो दिस वर्ड है इसका एक बार जल्दी से पार्ट्स ऑफ स्पीच बताओ सभी लोग। एक्स वाई जेड जो मैंने तीन सेंटेंसेस लिखे हैं, इन तीनों सेंटेंसेस में जो हमने दिस वर्ड यूज किया है इसका एक बार पार्ट्स ऑफ स्पीच सभी लोग बताओ। दिस को हमने सब्जेक्ट बना के लिख रखा है तो ये प्रोनाउन है, ठीक है, सब्जेक्ट है ना तो नाउन या प्रोनाउन ही हो सकते हैं। तो ये कार के लिए यूज होने वाला वर्ड है, कार नाउन है तो उसके लिए यूज होने वाला वर्ड है, तो ये प्रोनाउन हो गया, ठीक है। यहाँ पे दिस को हमने कार नाउन के साथ लिखकर यूज कर रखा है तो ये प्रोनाउन तो हो नहीं सकता, तो ये डिटर्मिनर हो गया, ठीक है। यहाँ पर दिस का यूज हमने एडजेक्टिव के साथ कर रखा है, भाई जो कॉस्टली वर्ड है कोई नाउन तो है नहीं तो एडजेक्टिव है, ठीक है। ये कार नाउन था, तो अगर हमने एडजेक्टिव के साथ यूज कर रखा है तो ये एडवर्ब हो गया। तो ये जो बाद वाला एडजेक्टिव यूज है अगर किसी को ना पता हो तो एक बार ध्यान रख लेना कि जो दिस वर्ड होता है ये प्रोनाउन तो है ही, डिटर्मिनर भी है ही, लेकिन ये एडवर्ब ऑफ डिग्री भी होता है, ठीक है। और जिस तरीके से दिस है इसी तरीके से दैट भी होता है। देखो दिस, दैट, सो, एज और टू, ये पांच वर्ड्स हैं जो हमें ध्यान रखने हैं, ठीक है। इनमें से जो सो एज टू है वो तो हमें सबको पता ही है कि एडवर्ब ऑफ डिग्री होते ही हैं, लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि दिस और दैट भी एडवर्ब ऑफ डिग्री होते हैं, ये भी एडवर्ब ऑफ डिग्री होते हैं, ठीक है। दैट हाई अ बिल्डिंग, इतनी ऊंची बिल्डिंग, दैट टॉल अ बिल्डिंग, ऐसे। तो दिस और दैट भी एडवर्ब होते हैं, एडवर्ब ऑफ डिग्री होते हैं। अगर हम कभी इन एडवर्ब्स का use this, that, so as to, इनका यूज किसी एडजेक्टिव को एम्फेसाइज करने के लिए उसके साथ लिखकर करें तो वो एडजेक्टिव अपनी नाउन फ्रेज से अलग यूज होगा।
तो उसको अलग करने के दो तरीके होते हैं, या तो वहीं पे अलग कर दो, नाउन अलग कर दो, नाउन और नाउन के डिटर्मिनर अलग कर दो, और एडजेक्टिव और इसको एम्फेसाइज करने के लिए जो इसके साथ एडवर्ब लिखा गया उसे अलग कर लो, जैसे हमने यहाँ पे किया दिस मोमेंट अ डे में। तो दिस मोमेंट अ डे में हमने क्या किया, दिस को हमने यूज किया मोमेंटस को एम्फेसाइज करने के लिए, दिस मोमेंटस को हमने एक फ्रेज बना लिया, अ डे को एक अलग फ्रेज कर दिया। तो एक तरीका तो ये होता है। दूसरा तरीका होता है कि आप दिस मोमेंटस को, ठीक है, मतलब ये एडवर्ब जिस एडजेक्टिव के साथ यूज किया गया एम्फेसाइज करने के लिए, उसको प्रेडिकेटिवली यूज कर लो। तो जब हम प्रेडिकेटिवली यूज करते हैं तब तो आसान हो जाता है समझना, लेकिन जब हम ऐसी सिचुएशन बना देते हैं कि जहां पर ये एडजेक्टिव और इसको एम्फेसाइज करने के लिए जो एडवर्ब लिखा गया उसको हम नाउन से अलग लिख लेते हैं। अलग लिखने का मतलब क्या होता है? अलग लिखने का मतलब ये होता है कि नाउन के साथ में अगर कोई और डिटर्मिनर वगैरह है तो वो नाउन के साथ शिफ्ट हो जाता है और ये फ्रेज बाहर निकल आती है, तो ये स्ट्रक्चर बन जाता है ऐसा। ये एम्फेसाइज करने के लिए ऐसा किया जाता है। मैं एक दो एग्जाम्पल से आपको और समझाता हूँ ये बात। जैसे मान लो मैंने एक एग्जाम्पल लिखा, आई हैव, ये तीन सेंटेंसेस लिखे हैं, तीनों में से कोई गड़बड़ हो गया हो, एक गलत हो गया हो, दो गलत हो गए हो, तीन गलत हो गए हो, तो वो कौन से हैं जो गलत हो गए वो बताइए। देखिए, पर्सन नाउन हो गया, टॉल एडजेक्टिव हो गया, ए डिटर्मिनर हो गया, ठीक है, पर्सन नाउन हो गया, टॉल एडजेक्टिव हो गया, दैट डिटर्मिनर हो गया, पर्सन नाउन हो गया, टॉल एडजेक्टिव हो गया, एडवर्ब हो गया, ए डिटर्मिनर हो गया, ठीक है। तो सबसे पहले हमें ये समझना है, पर्सन नाउन है, किसी को कंफ्यूजन नहीं, टॉल एडजेक्टिव है, किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं, ए डिटर्मिनर है, आर्टिकल है तो डिटर्मिनर होगा, तो इसमें भी किसी को कंफ्यूजन नहीं। अब कंफ्यूजन ये हो सकता है कि भाई सेकंड वाले एग्जांपल में हमने दैट को डिटर्मिनर माना है तो फर्स्ट में क्यों नहीं माना, उसमें एडवर्ब क्यों लिख दिया। अब फर्स्ट में एडवर्ब मान लिया तो सेकंड में फिर एडवर्ब क्यों नहीं माना। तो मैं बताता हूँ होता क्या। सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि इस दैट को हम डिटर्मिनर और उसको एडवर्ब क्यों कह रहे हैं, दोनों को एडवर्ब है, दोनों को डिटर्मिनर क्यों नहीं कह दे रहे हैं, ठीक है। अगर हम इस दैट को एडवर्ब मान लें तो कोई दिक्कत नहीं है, एडवर्ब तो ये होता ही है, जैसे मैंने आपको यहाँ पर इन एग्जांपल से समझाया है कि दैट तो एडवर्ब होता ही है, this that so as to ये एडवर्ब भी होते हैं, मतलब दिस दैट एडवर्ब भी होते हैं, प्रोनाउन भी होता है, डिटर्मिनर भी होता है, एडवर्ब भी होता है, तो ये एडवर्ब भी होता है। लेकिन होगा क्या, अगर हम इस दैट को एडवर्ब मान लें तो ये टॉल एडजेक्टिव के लिए यूज हो जाएगा, फिर ये जो पर्सन सिंगुलर काउंटेबल नाउन है इसका कोई डिटर्मिनर नहीं बचेगा, ठीक है। भाई पर्सन सिंगुलर काउंटेबल नाउन है और हमें पता है सिंगुलर काउंटेबल नाउन बिना डिटर्मिनर के तो आते नहीं है, तो पर्सन के साथ में कोई ना कोई तो डिटर्मिनर होना ही चाहिए। तो जब दैट डिटर्मिनर हो सकता है तो हम दैट को ही डिटर्मिनर मान लेंगे, तो हमने दैट को यहाँ पे क्या किया, डिटर्मिनर मान लिया।
तो यहाँ पर ये जो एडजेक्टिव है नाउन का, हम इसको एट्रीब्यूटिवली यूज कर रहे हैं, यहाँ भी एट्रीब्यूटिवली यूज कर रहे हैं, और हमें एडजेक्टिव को एम्फेसाइज नहीं करना है, क्योंकि अगर हम एडजेक्टिव को एम्फेसाइज करते हैं तो हम इसको प्रेडिकेटिवली लिखते हैं। तो जो नाउन का डिटर्मिनर है वो हमने एडजेक्टिव से पहले लिख के एडजेक्टिव को नाउन और डिटर्मिनर के बीच में कर लिया, क्योंकि हमें एडजेक्टिव को एम्फेसाइज करना ही नहीं है, तो हम उसको अलग से ऐसी जगह पे ऐसे पोजीशन क्यों करेंगे वो हाईलाइट हो, ठीक है, जब करना ही नहीं उसको हाईलाइट, तो हमने इसको ऐसे लिख दिया। और ये जो हमने लिखा ये सही है, ठीक है। तो दैट को हम यहाँ पर एडवर्ब इसलिए नहीं मान रहे क्योंकि अगर हम एडवर्ब मान लेंगे ना तो पर्सन नाउन का डिटर्मिनर मिसिंग हो जाएगा, और दैट को डिटर्मिनर माना जा सकता है तो उसको डिटर्मिनर मान लो। तो दैट और ए डिटर्मिनर हो गए, टॉल एडजेक्टिव हो गया, पर्सन नाउन हो गया, एडजेक्टिव को हमें एम्फेसाइज करना नहीं, वो दोनों के बीच में आ गया। अब जाओ ऊपर वाले एग्जाम्पल में। अब बात यह कि ऊपर वाले एग्जाम्पल में फिर हम दैट को डिटर्मिनर क्यों नहीं मान रहे? इस सेकंड एग्जाम्पल में अगर हमने दैट को डिटर्मिनर माना है तो उसमें भी डिटर्मिनर मान लें। तो उसमें हम उसको डिटर्मिनर इसलिए नहीं मान रहे हैं क्योंकि अगर हम वहाँ पे दैट को डिटर्मिनर मान लेंगे तो फिर ए गलत हो जाएगा, ए भी डिटर्मिनर है। अब मान लो अगर आपने दैट डिटर्मिनर पर्सन के लिए लिख दिया तो फिर ए लिखने की जरूरत ही नहीं बची, और अगर ए लिख रहे हो फिर दैट क्यों लिखा? तो या तो हम इनमें से एक को हटाएँ, जैसे या तो हम लिख दें अ टॉल पर्सन ऐसे लिख दें, दैट हटा दें, या हम लिख दें दैट टॉल पर्सन ए हटा दें। तो या तो हम ए हटा के इसको ऐसा बना लें या दैट हटा के ऐसा बना लें, या दोनों को लिखा रहने दें और हम दैट को एडवर्ब मान लें। तो हमें पता है कि दैट एडवर्ब होता है और उसको एडवर्ब माना जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, दैट को एडवर्ब मान लेंगे। तो होगा क्या कि जो टॉल है ये पर्सन को डिस्क्राइब करने के लिए लिखा गया एडजेक्टिव है, दैट एडवर्ब ऑफ डिग्री है जो फोकस करने के लिए टॉल एडजेक्टिव को लिखा गया है, और ए है जो वो डिटर्मिनर है पर्सन का। तो अब सिचुएशन ऐसी बन गई। अब इसमें आप देखोगे जो दैट है, दैट का मतलब होता है इतना ज्यादा। दिस और दैट जो होते हैं ना वो किसी डिग्री को रेफर करते हैं जो ऑलरेडी अंडरस्टूड है। दिस मच इतना ज्यादा, दिस टॉल इतना टॉल, दैट वाइज इतना बुद्धिमान। तो ये जो दिस और दैट और सो एज और टू होते हैं ना, ये फोकस करने, एम्फेसाइज करने के लिए किसी एडजेक्टिव के साथ लिखे जाते हैं उसकी डिग्री को। तो अगर हम दैट लिखकर टॉल एडजेक्टिव की डिग्री को एम्फेसाइज कर रहे हैं, ठीक है, तो हमें इस टॉल एडजेक्टिव को नाउन फ्रेज के बीच में नहीं लिखना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे इसका मीनिंग वीक हो जाता है, डाइल्यूट हो जाता है, फोकस में, एम्फेसिस में नहीं आ सकता। तो ये अगर अब दैट लिखकर हम टॉल एडजेक्टिव को एम्फेसाइज भी कर रहे हैं और फिर उसको यूज भी एट्रीब्यूटिवली कर रहे हैं, एट्रीब्यूटिवली यूज हो रहे एडजेक्टिव जो होते हैं वो कभी एम्फेसाइज हो नहीं सकते, उनको फिर या तो प्रेडिकेटिवली लिखना पड़ता है, ठीक है। जो यहाँ पे नहीं समझा आपको ये वाली बात से, ठीक। तो अब यहाँ पे क्या है कि ये जो हमारा स्ट्रक्चर है ना, ये इसलिए गड़बड़ हो रहा है कि दैट लिखकर आप एडजेक्टिव को एम्फेसाइज तो कर रहे हो लेकिन उसको यूज एट्रीब्यूटिवली कर रहे हो जहाँ पे वो एम्फेसिस हो नहीं सकता है, क्योंकि एट्रीब्यूटिवली यूज करोगे तो सारा फोकस नाउन पे जाएगा, नाउन फ्रेज का मेन वर्ड नाउन होता है, एडजेक्टिव होता नहीं है।
तो ये गलत लिखा हुआ है, तो या तो ए या दैट हटा के ऐसा बना लो जैसे ही नीचे वाले सेंटेंसेस हैं, या फिर क्या तरीका है हमारे पास, या हमारे पास ये तरीका है कि हम एडजेक्टिव को नाउन फ्रेज को दो अलग-अलग फ्रेजेस के तरीके से रिप्रेजेंट कर दें। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो ए है इसको हटा के लिखना पड़ेगा पर्सन के साथ, ठीक है, कि हम इसको लिख दें दैट टॉल अ पर्सन। तो अगर हम इसको दैट टॉल अ पर्सन लिख देंगे तो सही हो जाएगा। तो इससे करने से क्या होगा कि जो दैट है वो एम्फेसाइज कर रहा है टॉल को, वो एक साथ आ गया, बाकी जो ए था वो हमने पर्सन के साथ शिफ्ट कर दिया। अब मान लो यहीं पे दैट की जगह अगर सो होता तो भी हम यही करते, I have never before seen so tall a person, ठीक है, I have never before seen this tall a person, I have never before seen as tall a person. तो अगर मान लो यहाँ पे दैट की जगह दिस होता, सो होता, एज होता, तब भी हम ऐसे लिखते, ऐसे ही लिखना पड़ता। तो ये हमने इसलिए इसको ऐसे लिखा है दैट टॉल अ पर्सन, जिससे कि दैट के यूज करने का जो पर्पस है वो फुलफिल होगा। विद दैट को यूज कर रहे हो आप एम्फेसाइज करने के लिए उस पर्सन की हाइट को, तो एम्फेसाइज करने के लिए यूज कर रहे हो तो उस टॉल एडजेक्टिव को नाउन से अलग करके लिखो ना, नाउन फ्रेज का पार्ट बना के लिखोगे तब तो वो एम्फेसाइज हो नहीं पाएगा। एट्रीब्यूटिवली यूज किए गए एडजेक्टिव्स कभी भी एम्फेसाइज नहीं होते, ठीक है। तो हम इनको इसलिए ऐसे लिख देते हैं दैट टॉल अ पर्सन। अब एक तरीका और भी है सही करने का, क्या है कि हम इसको एक प्रॉपर प्रेडिकेटिवली तरीके से यूज कर लेंगे। हम इसको ऐसे लिख दें, I have never before seen a person who is that tall, ठीक है। तो एक तरीका ये है कि आप इसको ऐसे लिख दो, हु इज दैट टॉल। तो दैट टॉल को हमने देखो कैसे यूज कर लिया, प्रेडिकेटिवली। इसका सब्जेक्ट किसको बना लिया, हु को। हु किसके लिए यूज हो रहा है, पर्सन के लिए। तो या तो हम ऐसे लिख दें I have never before seen a person who is that tall, या लिख दो I have never before seen that tall a person. तो या तो लिखो दैट टॉल अ पर्सन या लिखो हु इज दैट टॉल, ठीक है। ये हो गया। एक आपके साथी हैं, इनका और क्वेश्चन है, इसको डिस्कस करके फिर हम लोग चलेंगे। क्वेश्चन है, many a flower are born to blush unseen.
अगर ये सेंटेंस गलत हो तो इसको सही करना है। आगे भी ये थोड़ा बड़ा सेंटेंस है, लेकिन उतना हमें डिस्कस नहीं करना। बताओ भाई, ये लिखा गया सेंटेंस है, अगर ये किसी तरीके से गलत हो तो हम इसे क्या करें कि सही कर लें। सभी लोगों को ऐसी बात बतानी है। अब देखो, ये कंपटीशन के सिलेबस में भी डिस्कस होता ही रहता है क्वेश्चन, ज़्यादातर लोगों को ध्यान में होगा भी। यहाँ पर कई बार होता है क्या, मैं पहले आपको बता देता हूँ। देखो, हमारे पास दो डिटर्मिनर होते हैं, एक होता है मैनी और एक होता है मैनी ए। ठीक है, मैनी एक पॉपुलर डिटर्मिनर है, सभी इसका यूज करते हैं। मैनी ए जो है वो ओल्ड इंग्लिश का डिटर्मिनर है, अब बेसिकली ज़्यादा इंग्लिश में यूज होता नहीं। ठीक है, तो यहाँ पर मैनी ए जो है ये डिस्ट्रीब्यूशन का डिटर्मिनर होता है और इसका यूज हम सिंगुलर नाउन के साथ करते हैं। ये दोनों डिटर्मिनर है, मैनी एक है और मैनी ए एक है। जब हम ये नहीं देख पाते हैं कि मैनी ए और मैनी अलग अलग हैं, हम केवल मैनी देखते हैं और ए देखते हैं, तो गड़बड़ होती है। मैनी ए डिस्ट्रीब्यूशन का डिटर्मिनर है, इसका यूज हम सिंगुलर नाउन के साथ में करते हैं। मैनी का यूज प्लुरल नाउन के साथ करते हैं। दोनों का ही यूज काउंटेबल नाउन्स के साथ किया जाता है, ये ध्यान रखना है। ठीक है, अब ये ओल्ड इंग्लिश का डिटर्मिनर है, मॉडर्न इंग्लिश में बहुत प्रेफर नहीं किया जाता, लेकिन कभी कभार क्वेश्चंस वगैरह में आ जाता है। तो जैसे हमने लिखा many a little makes a mickle, ये इंग्लिश में एक बहुत पॉपुलर, ठीक है, प्रोवर्ब है, तुम में से ज्यादातर ने पढ़ी होगी। मैनी गेस्ट्स हैव लेफ्ट। ठीक है, तो इनके यूज को लेकर हमें सीखना ये कि मैनी का यूज हम प्लुरल नाउन्स के साथ में करते हैं और अगर वो सब्जेक्ट हो तो उसके लिए हम वर्ब भी प्लुरल ही लिखते हैं। ठीक है, मैनी ए का यूज हम सिंगुलर नाउन्स के साथ में करते हैं और अगर वो सब्जेक्ट हो तो उसके लिए हम वर्ब भी सिंगुलर ही लिखते हैं। ठीक, तो मैनी और मैनी ये ये दो अलग अलग डिटर्मिनर है, ये हमें सीखना पड़ेगा। अब मैनी ए के बारे में हमें पहले से कई बार पता नहीं होता, हमें पता भी नहीं होता कि मैनी ए कोई डिटर्मिनर भी होता है, तो हम जब उसको पहली बार देखते हैं तो हमें कंफ्यूजन होता है कि अरे मैनी का यूज तो हमने सिंगुलर नाउन के साथ कर दिया, मैनी के साथ तो हमने ए लिख दिया, मैनी के साथ ए नहीं लिखा, वो मैनी ए एक अलग ही डिटर्मिनर है।
ठीक, तो many a little makes a mickle, मतलब ये हिंदी में इसको ऐसे कहते हैं कि बूंद बूंद करके घड़ा भरता है। ठीक है, इंग्लिश की एक प्रोवर्ब है many a little makes a mickle, मतलब बूंद बूंद करके घड़ा भरता है। तो आप देखो मैनी है, इससे पुरानी प्रोवर्ब्स हैं, पुराने पोएम्स वगैरह हैं, उनमें इसका यूज होता है, मॉडर्न इंग्लिश में अब नहीं है चलन में। ठीक है, जब हम मैनी ए का यूज किसी नाउन के साथ में करते हैं तो वो नाउन काउंटेबल होता है और सिंगुलर होता है। और अगर वो सब्जेक्ट हो, जैसे ये मैनी है तो डिटर्मिनर हो गया, फ्लावर सब्जेक्ट हो गया, तो ये मैनी है डिटर्मिनर किसको, डिटर्मिनर किसका, फ्लावर का। फ्लावर नाउन कैसा है, काउंटेबल और सिंगुलर है, तो अगर इसके लिए वर्ब यूज करोगे तो कैसे यूज करोगे, सिंगुलर यूज करोगे। सिंगुलर वर्ब लिखोगे तब तो आर की जगह इज आ जाएगा। अब यहीं पे मान लो अगर हम लिख देते हैं मैनी फ्लावर्स, ठीक है, many flowers is born to blush unseen, तब क्या होता, तब ये होता, <laughs> ठीक है, तब ये होता है कि हम मैनी फ्लावर्स के अकॉर्डिंग आर लिख देते हैं। अब कोई पूछेगा फिर दोनों में डिफरेंस क्या है, तो आंसर है भैया दोनों में कोई डिफरेंस नहीं, एक ही बात है। ठीक है, चाहे लिखो many a flower is born to blush unseen, और चाहे आप लिख दो many flowers are born to blush unseen, एक ही बात है। इसको आप ज्यादा से ज्यादा मैं ऐसा समझा सकता हूँ कि ऐसा समझ लो कि मान लो हमने लिखा all boys are present, each boy is present, ठीक है, तो ये जो हमने ऑल बॉयज आर प्रेजेंट लिखा है, ईच बॉयज इज प्रेजेंट लिखा है, इन दोनों का मीनिंग सेम, ठीक है, लेकिन स्ट्रक्चर अलग अलग। तो ग्रामर तो स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग चलती है, ठीक है, तो एक जगह ऑल बॉयज हमने लिखा प्लूरल है तो वर्ब आर लिख दी, एक जगह ईच बॉय लिखा सिंगुलर है तो वर्ब इज लिख दी। तो all boys are present, each boy is present, meaning same है। उसी तरीके से many a flower is born to blush unseen, many flowers are born to blush unseen का मीनिंग सेम है, ठीक है, ये हमें ध्यान रखना है।